Hello everyone, welcome to this channel. आज हम दो ऐसे प्लांट्स की बात करेंगे, कंपेयर करेंगे दो प्लांट्स को जिनका कॉमन नेम सेम है। अजवाइन प्लांट। जब हम अजवाइन प्लांट बोलते हैं तो हमारे माइंड में यूजुअली ये वाला प्लांट आता है जिसके और भी बहुत सारे नाम हैं। सभी जो दूसरे नाम हैं इसके वो मैं स्क्रीन पर आपके साथ शेयर करूंगी, आप देख सकते हैं। हमारे यहाँ पर अक्सर इसी प्लांट को अजवाइन के रूप में जाना जाता है, स्पेशली इन इंडिया, क्योंकि इसके पत्तों से अजवाइन के जैसी खुशबू आती है और लीव्स इसके थिक होते हैं, थोड़े मोटे होते हैं, सकुलेंट के जैसा प्लांट है ये। और इसमें फ्लावरिंग होती है अक्सर स्प्रिंग से लेकर लेट समर्स तक, आप ऐसा कह सकते हैं कि विंटर्स आने तक इसमें फ्लावरिंग होती ही रहती है। और अदरवाइज़ जब इसमें फ्लावरिंग नहीं हो रही होती तो ये हमारे गार्डन में ग्रीनरी तो बनाए ही रखता है। इसके जो यंग पत्ते होते हैं वो बड़े सॉफ्ट होते हैं, उनको कंज्यूम भी किया जा सकता है। लेकिन जब ये थोड़े मैच्योर होते हैं तो इनके अंदर छोटी छोटी सी आउट ग्रोथ आ जाती है, हेरी सी आउट ग्रोथ होती है, तो उसको कंज्यूम करना अवॉइड करें। पेट से रिलेटेड जितनी भी बीमारियां होती हैं, गैस्ट्रिक की बीमारी हो, फ्लैटुलेंस हो, ये सारी चीज़ों के लिए, इंडाइजेशन के लिए इसके लीव्स को कंज्यूम किया जाता है। कच्चा भी खाया जा सकता है, लेकिन एक्सेस में इसको नहीं खाना चाहिए। एक्सेस में खाना भी बहुत ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। जब तो इसमें फ्लावरिंग हो रही होती है तब तो ये बहुत ही खूबसूरत लगता है, अदरवाइज़ ये ग्रीनरी ऐड करके रखता है हमारे टेरेस गार्डन पे। और इसको लगाना बहुत इजी होता है क्योंकि ये सकुलेंट है और इसकी एक कटिंग ले आएंगे आप, उसको वेल ड्रेन्ड सॉइल में लगा के, अगर पार्शियली शेडेड एरिया में जहाँ पे थोड़ी धूप पड़ती हो, थोड़ी छाया रहती हो, वहाँ पे लगाएंगे तो बेस्ट इसकी ग्रोथ होगी। इसकी सॉइल सॉगी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, ड्रेनी होनी चाहिए, पानी डाला और पानी उसमें रुके ना, तो ये बहुत ही हैप्पीली आपके गार्डन में ग्रो करेगा। अब तो ये वर्ल्ड वाइड पूरे ही दुनिया में ये ग्रो किया जाता है और इसको हर कंट्री में अलग अलग नाम दिए गए हैं। कहीं पे इसको थाइम बोलते हैं, कहीं मिंट बोलते हैं, कहीं ऑरिगेनो बोलते हैं, तो अलग अलग नामों से ये फेमस हो गया हुआ है। और हर एक गार्डनर के पास ये ऑलमोस्ट ये प्लांट होता ही है क्योंकि ये बहुत ही इजीली ग्रो हो जाता है। तो ये ज़्यादा अजवाइन के रूप में फेमस हो गया हुआ है, जबकि अजवाइन जो हम किचन में यूज़ करते हैं, जो जिनको हम कहते हैं सीड्स अजवाइन के हम यूज़ कर रहे हैं किचन में, उसका प्लांट बिल्कुल ही अलग होता है इस प्लांट से, वो इसके जैसा बिल्कुल भी नहीं दिखता है। और इस प्लांट को अगर आप सेमी शेडेड एरिया में रखोगे तो इसके लीव्स डार्क ग्रीन हो जाते हैं और बिल्कुल सनलाइट में रखोगे तो ये थोड़े फेडेड से लीव्स कर लेगा। अब एक्चुअल जो अजवाइन प्लांट है वो कुछ कुछ इस तरह का दिखाई देता है। आपको यहाँ पे सीड्स भी नज़र आएंगे इसके। एक्चुअली ये जो मैं जिनको सीड्स कह रही हूँ ना, ये सीड्स नहीं होते इस अजवाइन की।
ये होते हैं इसके फ्रूट्स। फ्रूट आप वैसे इमेजिन करके देखिए कि मैंगो का फ्रूट और उसके सीड की बात करें तो फ्रूट और सीड दोनों डिफरेंट चीज़ें होती हैं। तो आपको जो अभी नज़र आ रहा है वो इसका फ्रूट है, उसके अंदर जो है इसके छोटे छोटे से सीड्स होंगे और पूरी सर्दियाँ इसमें बहुत सुंदर बंच में फ्लावर्स आते हैं और वो दिखने में बड़े ही खूबसूरत लगते हैं। इसके फूलों का बंच देखकर तो आप मोहित हो जाएंगे, ऐसा लगता है भगवान ने खूब फुर्सत से इसके फूल बनाए हुए हैं। फिर बाद में वो फूल जो हैं इसके फ्रूट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। और एक्चुअली ये वाले जो फ्रूट हैं इनको हम किचन में यूज़ करते हैं। अक्सर इंडियन किचन में भटूरे बनाने हों, पूरियाँ बनानी हों या फिर परांठी बनानी हो तो उसमें हम ज़रूर ऐड करते हैं, क्योंकि ये इंडाइजेशन की प्रॉब्लम को बहुत अच्छे से सॉल्व करता है। माउथ फ्रेशनर की तरह भी यूज़ किया जाता है, लेकिन ऐसे कहा जाता है कि प्रेग्नेंट वीमेन और जो नर्सिंग मदर्स होती हैं उनको इसका ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए। इसका टेस्ट जो है थोड़ा सा थाइम के साथ मिलता जुलता है, लेकिन थोड़ा सा ही इसका अगर हम यूज़ करें तो ये ओवर पावर कर जाता है सारी डिश को, जिस भी डिश में आप डालोगे। थाइम के साथ इसलिए मिलता है इसका टेस्ट क्योंकि इसके अंदर थाइमोल होता है और फिर इसको भी अलग-अलग नामों से जाना जाता है। इसके नाम भी मैं स्क्रीन पर शेयर कर दूंगी, आप ज़रूर वो सभी पढ़िएगा कि इसको किस किस नाम से जाना जाता है। और ये सौंफ की, फैनल की और जीरे की फैमिली को बिलोंग करता है, उसके साथ मिलता जुलता है उनके साथ। इसके पत्तों को भी हम अपनी किचन में यूज़ कर सकते हैं जब तक इसके सीड्स ना बने तब तक। और इसको विंटर्स में हम लगा सकते हैं इजीली, बहुत इजीली ये ग्रो हो जाता है। सर्दियों के दौरान इसको, सर्दियों की बिगनिंग में आप इसके फ्रूट्स को लेके अपने किचन गार्डन में फैला दीजिए। जैसे हम सौंफ लगाते हैं उसी तरह से ये लग जाता है। इसका जो देखो यंग प्लांट है वो कितना खूबसूरत ग्रीन है बिल्कुल, और धीरे धीरे ये इसी तरह से अपने फ्रूट्स बनाता है। फिर उन फ्रूट्स को हम बाद में हार्वेस्ट कर सकते हैं। कुछ एक फ्रूट्स मैं आपको दिखा देती हूँ जो इसके, जिनको हम सीड्स कहते हैं, वो हार्वेस्ट करके दिखा देती हूँ। बिल्कुल आपको नज़र आएगा कि जैसे हम अजवाइन किचन में यूज़ करते हैं ये उसी के ही फ्रूट्स हैं, उसी के ही या सीड्स कह सकते हैं। तो इस तरह से आप अजवाइन भी एक जो कॉन्डिमेंट है उसको भी हम अपने टेरेस गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ये वाला प्लांट बाय चांस एक्सीडेंटली मुझसे अपरूट हो गया और फिर इसमें जो एक बंच बना हुआ था वो बहुत अच्छे से उसने सीड्स प्रोड्यूस कर लिए हैं। तो इनको मैं बता देती हूँ आप, आपको ये अजवाइन का जो फ्रूट बना हुआ है ये कितने अच्छे तरीके से बिल्कुल किचन में रखी हुई अजवाइन के जैसा ही लगता है।
इनडाइजेशन की सारी जो समस्याएँ, स्टमक की जितनी भी बीमारियाँ होती हैं, जब कभी आपको गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम होगी तो इसके सीड्स को आप बिना झिझक पानी के साथ कच्चा ही अगर निगल भी जाएँगे तो आपको गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम से बहुत जल्दी राहत मिलेगी। और ये आजमाया हुआ नुस्खा है, इवन बच्चों को भी थोड़े बहुत अमाउंट में इसको दिया जा सकता है और ये बहुत जल्दी राहत पहुंचाता है। जब व्यक्ति एक्सरसाइज नहीं कर पाता ना, तब ये वाली प्रॉब्लम होती है, तब ये ज़रूर कंज्यूम करने चाहिए, इसके सीड्स जो हैं कंज्यूम करने चाहिए। ये सारी इंडाइजेशन की दिक्कतों को जड़ से ख़त्म करता है। तो I hope आपको आज का जो वीडियो है अच्छा लगा होगा। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आता है तो इसको शेयर भी करिए। जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक करिए, कमेंट करके बताइए और सब्सक्राइब ज़रूर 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 करें, सभी कुछ फ्री है। तो आज के लिए बस इतना ही। Bye bye for the time being. Keep watching, keep planting, happy gardening to all of you.